नमस्कार, सियासी चौक में आपका स्वागत। मैं हूं सुशांत पारीक और मेरे साथ मौजूद हैं देश के जाने माने पत्रकार विजय विद्रोही। और आज हम एक बार फिर से पॉलिटिकल खबरों का पोस्टमार्टम करेंगे। आज की सबसे बड़ी खबर आप जानते हैं, sachin pilot की प्रेस वार्ता। पिछले कुछ दिनों से हम लगातार इस बात पर चर्चा कर रहे थे कि sachin pilot खामोश हैं और ये खामोशी कहीं तूफान से पहले वाली खामोशी तो नहीं है। और आज sachin pilot ने प्रेस वार्ता करके राजस्थान की सियासत में एक तरीके से तूफान ला दिया, अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और ये ऐलान भी कर दिया है कि जो वादे उन्होंने जनता से किए थे पीसीसी चीफ के पद पर रहते हुए ashok gehlot ने नहीं पूरे किए और उन्हें भी राजस्थान congress में सरकार में किसी भी रूप में हिस्सेदारी नहीं मिल रही है, तो अब आर पार की जंग का ऐलान। कई हमले, कई आरोप उन्होंने लगाए हैं, उन पर हम बात करेंगे। 11 तारीख को वो अनशन पर बैठेंगे अपनी ही सरकार के खिलाफ जयपुर में, तो ये भी देखने वाली तस्वीर होगी कि उनके साथ कौन-कौन लोग बैठते हैं। इस मसले पर प्रताप सिंह का साथ भी उन्हें मिला है, इस पर भी बात करेंगे और भारतीय जनता पार्टी ने क्या कहा है इस पर भी चर्चा होगी। लेकिन विजय जी, कुल मिलाकर बात वही जिसकी हम चर्चा कर रहे थे कि कुछ जब हासिल नहीं हो रहा है तो अब कुछ ना कुछ धमाका sachin pilot करेंगे। पॉलिटिकली रूप से देखें तो ठीक लगता है, लेकिन ये सवाल भी पूछा जाएगा कि साढ़े चार साल बीतने के बाद क्यों? जनता, उनके समर्थक भी, गहलोत समर्थक भी, सभी पूछेंगे।
देखिए, मैं इसको धमाका नहीं मानता, मैं इसको फुलझड़ी मानता हूँ।
हम्म, हम्म,
आज उन्होंने फुलझड़ी छोड़ी है। धमाका 11 अप्रैल को पहला होगा जब वो धरने पर बैठेंगे।
हम्म,
तब तक का समय है आला कमान के पास कि आला कमान चीज़ों को संभाल ले, यानी 11 अप्रैल को 11 बजे तक का टाइम आला कमान के पास है।
हम्म। अल्टीमेट दे दिया एक तरीके से, एटम दे दिया है।
अब आला कमान को अगर ये झगड़ा सुलटाना है, कुछ मामला निपटाना है या कुछ भी करना है तो 11 अप्रैल को 11 बजे से पहले कर लेना होगा, अगर आला कमान इस मामले को लेकर गंभीर है, ये मानकर चलता हूँ।
हम्म, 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 हम्म।
और ट्रेलर दिखाएंगे sachin pilot. आज तो उन्होंने झा-, झांकी सी दिखाई है, ट्रेलर, ट्रेल टीजर है।
टीजर, टीजर आजकल नया चलता है, वो टीजर आया है, एक पोस्टर लॉन्च हुआ है एक तरीके से।
हाँ हाँ, तो टीजर ये हुआ है, 11 को ट्रेलर आएगा और 11 को शाम को 5-6 बजे जब भी वो धरने से उठेंगे तो वो ब्रेक होगा और ब्रेक में वो ऐलान होगा, जो वो ऐलान नहीं करेंगे लेकिन ऐलान होगा कि पिक्चर अभी बाकी है,
अब ट्रेलर आएगा ग्यारह को। हम्म, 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 कि पिक्चर क्या बनने वाली है।
पिक्चर अभी बाकी है। बहुत कहानी बहुत उधर जा रही है उस तरफ जहाँ पे मुझे कई दिनों से लग रहा था, जिसके संकेत भी मैंने अपने आपके साथ में हम दोनों ने बैठकर जो बातचीत की उसमें दिए थे।
हम्म, हम्म,
तो उस दिशा में पहला कदम तो sachin pilot ने उठा लिया है।
हम्म,
अब कुछ लोग अगर हम इसका विस्तार से चर्चा करें कि क्या कहा, क्यों कहा, आगे क्या कहेंगे, या अभी फिर यह है कि ashok gehlot इसका क्या जवाब देंगे।
हम्म, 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 हम्म,
ashok gehlot कोई खामोश रहने वाले नहीं हैं।
हम्म,
अब कहानी ये है कि सिर्फ ashok gehlot उनके निशाने पर नहीं है, थोड़ा बहुत निशाने पर आला कमान भी है, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर आपने पूरी सुनी हो तो उन्होंने कहा कि साहब मैंने पिछले साल 22 मार्च को ashok gehlot को खत लिखा, फिर नवंबर में खत लिखा और उसकी एक कॉपी एआईसीसी को भी भेजी थी।
हम्म। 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 जो सुझाव मैंने दिए उनमें एक सुझाव ये भी था।
हाँ हाँ, और सुझाव भी था, सुझाव यानी आला कमान को दिया गया, तो आला कमान भी उस सुझाव को ढककर बैठ गई, जैसा ashok gehlot इनकी मांग पर को हाशिए पर रखकर या अटारी पर फेंक, डालकर फेंक, भूल गए।
हम्म। हम्म, हम्म। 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 हम्म।
तो बड़ा हमला अब देखिए ग्यारह अप्रैल ग्यारह अप्रैल ग्यारह बजे एक राज्य का congress का बड़ा नेता जो पूर्व मुख्यमंत्री है, जो पूर्व प्रदेश अध्यक्ष है, जिसने करीब छह साल अध्यक्षता समा, कमान संभाली, वो अपनी ही पार्टी के मुख्यमंत्री के खिलाफ धरने पर बैठता है, अनशन पर बैठता है, तो क्या मैसेज जाएगा, क्या मैसेज जाएगा?
लेकिन बड़ा हमला तो गहलोत पर है, क्योंकि हम्म। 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 हम्म।
कुल मिलाकर एक तो ये है कि ये राइट टू हेल्थ से जो फायदा उठाने की बात थी, बजट अच्छा था, उस पर यह पानी फेरने जैसा है, पानी फेरने जैसा है कि उनकी कोशिश है कि इस पर पूरा पानी फेर दो, तो इससे नुकसान congress का है।
हम्म। सब पे पानी फिर गया है। हाँ। हम्म। हम्म।
मैं कोई ashok gehlot का समर्थन या पायलट का समर्थन उस रूप में नहीं कर रहा।
हम्म।
एक टाइमिंग, जब आपका सबसे बड़ा नेता जिसके पक्ष में एक दिन पहले आप रात को मशाल जुलूस निकालते हैं, वो अपने सबसे राजनीतिक संकट के सबसे गहरे दौर से गुजर रहा है, बुरे दौर से गुजर रहा है इस समय, और उसमें एक शाइनिंग भी देख रहा है, एक चमक भी देख रहा है कि इस इससे अंधेरे से उजाले में कैसे congress को लाया जा सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
कर्नाटक का चुनाव सर पर है, तब आप अपने मुख्यमंत्री के खिलाफ धरने की बात कहते हैं।
हम्म। हम्म।
आप दस दिन पंद्रह दिन एक महीना भर इंतजार भी कर सकते थे, लेकिन जो बात उन्होंने उठाई है वो में फंस जाते हैं ashok gehlot.
हम्म।
और ashok gehlot की सबसे कमजोर नब्ज पे, ashok gehlot अपनी छवि पर कोई और दाग लगने दे, लगने दे, लेकिन ये दाग नहीं लगने देना चाहते कि वो करप्शन के, के का साथ देते हैं या करप्शन को बढ़ावा देते हैं, गांधीवादी छवि है वो।
हम्म। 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 करप्शन के मुद्दे। हम्म।
और लेकिन sachin pilot ने उसी पर अटैक किया है और बा, बाकी सब तथ्य हैं, और किसी को यकीन ना हो तो वीडियो सुना दिया, वीडियो सुना दिया, हाँ तैयारी के साथ थे।
हम्म। लेकिन आप देखिए बहुत तैयारी के साथ आए थे वो आज, बिल्कुल फैक्ट लेकर आए और
और सबसे अच्छी बात sachin pilot की रही, उन्होंने बहुत टाइम बाद ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी जिसमें ना वो दाएँ हुए ना बाएँ हुए, कट टू कट रहे, पत्रकारों के सवालों के जवाब में भी फंसे नहीं।
कट टू कट भटकने की कोशिश, हालाँकि सवाल थे कई, लेकिन उन्होंने बिल्कुल उन सधे हुए अंदाज में जवाब दिया।
हाँ
लेकिन वो तैयारी के साथ आए थे, उन्होंने वीडियो बकायदा दिखाए उस दौर के जब ashok gehlot लगातार विपक्ष में रहते हुए उन मुद्दों को उठा रहे थे। sachin pilot ने उनका हवाला दिया कि हम इन्हीं मुद्दों पर सरकार में आए थे।
लेकिन थोड़ा नर्वस भी लगे मुझे, क्योंकि ये एक ऐसा समय है, हम sachin pilot की अगर मानसिकता और माइंड सेट के हिसाब से समझें तो sachin pilot राजस्थान में जो चाहते थे वो नहीं मिला, उनके पास खोने के लिए अब कुछ नहीं है यहाँ पर।
देखिए, चार चीजें हैं। एक तो sachin pilot अब तय कर चुके हैं, मान चुके हैं कि उनको कुछ नहीं मिलने वाला, मुख्यमंत्री पद तो सवाल ही नहीं उठता, भूल जाना चाहिए, और भी कुछ हासिल नहीं होने वाला, और वो अनुशासन की कार्रवाई भी शायद नहीं होने वाली, होगी तो लीपा पोती टाइप हो जाएगी।
हम्म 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 हम्म
और अब sachin pilot के पास दो रास्ते बचे हैं।
हम्म
पहला रास्ता है कि वो पार्टी के अंदर रहकर संघर्ष करें, तो उन्होंने लगता है कि पहला रास्ता चुना है कि पार्टी के अंदर रहना है, पार्टी के अंदर रहकर संघर्ष करना है और, और हम मोर्चा खोले रखना है और ऐसे मुद्दे उठाने हैं जिस पर आला कमान ऐतराज नहीं कर सके।
हम्म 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 मोर्चा खोले रखना है। हम्म हम्म
वो ashok gehlot के कामकाज की आलोचना नहीं कर रहे, ashok gehlot सरकार की किसी नीतियों की आलोचना नहीं कर रहे, वो तो कुल मिलाकर कह रहे हैं कि साहब आपने कहा था वसुंधरा राजे की सरकार भ्रष्ट है, पैंतालीस हजार करोड़ के गड़बड़ी के आरोप हैं, शराब माफिया है, ड्रग माफिया है, ड्रग तो नहीं बजरी माफिया है, भू माफिया है, इन सब के खिलाफ आपकी सरकार आएगी, कार्रवाई करेंगे।
हम्म हम्म बजरी माफिया है। हम्म
मैंने भी ये कहा, आपने भी कहा, मैंने भी कहा, हाँ मिलके वादे किए, तो आप वो वादे क्यों नहीं पूरा कर रहे?
हम्म मिलके वादे किए जनता से।
आप, आप जनता की उम्मीदों पर खरा क्यों नहीं उतर रहे? आप पर मिली भगत के आरोप लग जाएंगे। बड़ी चालाकी से ये बार बार कहा उन्होंने।
हम्म राष्ट्रपति तक गए हम लोग मिलकर, ये भी उन्होंने कहा।
हाँ हाँ,
लेकिन ये बात काफी हद तक ठीक भी है, क्योंकि उस तौर पे उस रूप में कार्रवाई तो नहीं हो पाई, आयोग भी बना था,
आयोग बना था, लेकिन आयोग देखिए वो जो कौन सा था, माथुर आयोग था, माथुर आयोग, वो बड़ी आ, क्या कहें इसमें, बड़ी भूल हुई, तकनीकी भूल हो गई ashok gehlot सरकार से, या जानबूझकर वो भूल रखी गई।
माथुर आयोग। हम्म
क्योंकि जब भी इंक्वायरी एक्ट के तहत कोई आयोग बनता है तो वो कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट के तहत बनता है, और अगर उस एक्ट के तहत नहीं बनता तो फिर उसकी जो भी इंक्वायरी आएगी वो अपनी संवैधानिक क्रेडिबिलिटी खो देती है, उसको वो अख्तियार नहीं मिलता।
हम्म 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 हम्म
तो इसमें वो आयोग बना दिया, लेकिन inquiry of commission for inquiry act जो होता है उसके तहत नहीं लाया गया उसको।
हम्म हम्म
तो इतनी, और इस बिना पर राजस्थान हाईकोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया।
क्या ये चूक मानी जाए?
यही तो मैंने आपको इशारा किया कि यह महान तकनीकी भूल थी, चूक थी, या जानबूझकर एक रास्ता छोड़ा गया।
हम्म हम्म हम्म
sachin pilot के हिसाब से तो जो संकेत दे रहे हैं कि मिली भगत की बात वो बार बार कह रहे हैं कि जानबूझ के रास्ता छोड़ा गया ताकि हाईकोर्ट से रिलीफ मिल जाए।
लेकिन उन्होंने एक जो सवाल उठाया वो ठीक वही भाषा अरविंद केजरीवाल की थी, भगवंत मान की थी, हनुमान बेनीवाल की थी। और आज उन्होंने कहा है कि ashok gehlot और वसुंधरा राजे के गठबंधन की लोग बात करते हैं, इस तरह के आरोप लगते हैं। थोड़ा सा घुमा के कहा उन्होंने कि इस तरह के आरोप लगते हैं, हमें इन आरोपों को गलत साबित करना चाहिए था, इस तरह के आरोप हमारी पार्टी की छवि को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ये भी एक तरीके से देखें तो उन्हीं बयान का एक तरीके का आगे का हिस्सा है, विस्तार देते हुए उन्होंने हमला बोला है।
उन्होंने लाइन मुझे याद है कि विरोधी विरोधियों को ये भ्रम फैलाने का मौका मिल जाता है कि कहीं मिली भगत तो नहीं है, अब विरोधी कौन है?
हम्म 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 हम्म। विरोधी तो वही अपोजिशन है जो सामने वाली पार्टी है।
हाँ, तो ये इससे आप समझ जाइए कि कैसे उन्होंने घुमा फिरा कर बात कहने की कोशिश की है।
हम्म हम्म
थोड़ा संभले भी हैं, थोड़ा बचने की भी कोशिश की और थोड़ा आला कमान को बचाने की की उन्होंने एक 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 हाँ एक सवाल के जवाब में कहा कि संग, संगठन की जिम्मेदारी नहीं है इतनी, सरकार की जिम्मेदारी ज़्यादा बनती है।
मतलब डायरेक्ट तो नहीं बोला आला कमान के खिलाफ। हम्म सरकार की जिम्मेदारी। हम्म
तो कहीं ना कहीं अपने लिए एक रास्ता भी छोड़ा है उन्होंने।
टारगेट केवल ashok gehlot.
ashok gehlot सिर्फ टारगेट पे हैं और अब कोई सुलह सफाई का अब तो नहीं।
हम्म मसला रहा नहीं कुछ बातचीत, और वो तो है क्योंकि हम बात करते हैं कि ये कोई ऐसा फॉर्मूला है नहीं कि बीच का रास्ता निकल जाए, लेकिन हनुमान बेनीवाल के सवाल को बड़ा लाइटली लिया उन्होंने। तो जो कयास लगाए जा रहे थे, उन्होंने कहा कि उन्होंने हनुमान जयंती पे अपने अंदाज में कुछ बात कही है, तो वो नेता हैं वो कह सकते हैं। और ठीक वैसे ही इन्होंने 11 अप्रैल जो चुना है वो ज्योतिबा फुले की जयंती है, तो अपना अपना तरीका, इनका भी एक तरीका है कि उसी दिन हिट किया जाए।
देखिए, हनुमान बेनीवाल को कोई सीरियसली ले नहीं रहा।
हम्म
हनुमान बेनीवाल bjp का दरवाज़ा भी खटखटा रहे हैं।
हम्म
मेरे सूत्रों ने मुझे खबर दी कि आम आदमी पार्टी के संपर्क में भी हैं, वो चाह रहे हैं कि कैसे ना कैसे कोई समझौता हो जाए, गठबंधन हो जाए, और वो sachin pilot को चाह रहे हैं कि sachin pilot ऐसा कोई अलग पार्टी बना लें जिससे हमारा गठबंधन हो जाए।
हम्म गठबंधन हो जाए। हम्म हम्म
तो उनको तो कोई सीरियसली हनुमान बेनीवाल को इस रूप में कोई ले नहीं रहा, क्योंकि उन्होंने हनुमान बेनीवाल भी अपने पूरे पत्ते नहीं खोल रहे और उनके साथ जाने से दूसरी पार्टी को क्या फ़ायदा मिल जाएगा, क्या नुकसान होगा, ये आकलन दूसरी पार्टियां भी शायद करने पर लगी हैं।
हम्म हम्म
तो मुझे लगता है उसको हनुमान बेनीवाल को तो जिस तरीके से टैकल करना चाहिए था उस तरीके से sachin pilot ने एक सुलझे हुए नेता की तरह टैकल कर दिया।
हम्म हम्म। लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की जिसके बारे में बहुत ज़्यादा चर्चाएं थी। वो अपनी घोषणा के साथ ही कल जैसे ही मैसेज आया सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने लगी, लोग कहने लगे कि बहुत बड़ी प्रेस वार्ता है। यहाँ तक कहा गया कि अपनी पार्टी छोड़ने का ऐलान करेंगे, लेकिन कोई भी नेता ये तो खैर अपने अपने कयास से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो भी जयपुर में पार्टी छोड़ने का ऐलान नहीं करता है। sachin pilot ने वो रास्ता चुना है जो विजय जी बता रहे हैं कि अब अपनी ही पार्टी में रहकर जो संघर्ष उनका था धीमा पड़ गया था, कार्यकर्ता उनका उनका समर्थक, उनके नेता थोड़े निराश होने लगे थे, एक ऊर्जा जो है उसमें ऊर्जा भरने का काम किया। अब तस्वीर जो है वो असली अगर हम कहें ट्रेलर जिसकी बात कर रहे हैं, 11 अप्रैल को sachin pilot ने कहा है कि मैं अकेला बैठूंगा 11 बजे शहीद स्मारक पर, मैंने सूचना दे दी है जिला प्रशासन को, लेकिन ये तो तैयारी होगी पूरे राजस्थान में कि सारे कार्यकर्ता, उनके नेता वो तो आए ही, लेकिन गहलोत खेमे से कौन-कौन विधायक, नेता, मंत्री वहां पहुंचता है, इस पर सबकी नजर होगी।
नहीं, यहाँ मुझे लगता है sachin pilot गलती करेंगे। ग्यारह अप्रैल के दिन तो उनको अकेले बैठना चाहिए और अपने समर्थकों से कह देना चाहिए कि अगर उनके समर्थकों को लग वाकई में सहानुभूति रखते हैं वो sachin pilot से, तो वो दूर रहें, ये अकेला रहने दो sachin pilot को।
हम्म।
इससे नहीं, शक्ति प्रदर्शन मेरा, मैं जहां तक मैं समझता हूं sachin pilot को कोई शक्ति प्रदर्शन 11 अप्रैल को नहीं करना चाहिए।
शक्ति प्रदर्शन नहीं होगी। हम्म।
12 को कर दे, 13 को कर दे, 14 को कर दे, अलग बात है, लेकिन 11 अप्रैल को नहीं करना चाहिए ताकि उनका जो मकसद है उसमें कोई ए, सवाल उठाने लायक नहीं बचे।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो कहें कि साहब मेरा तो मकसद है, मैं, मैं तो मैं नहीं चाहता मैं कि मेरे एक तो उनके समर्थक आएंगे, कुछ आएंगे तो उनको कोई आगे जाके राजनीतिक खामियाजा उठाना पड़े, और दूसरा मैं वन टू वन करना चाहते हैं, वो वन टू वन करना चाहिए ashok gehlot के साथ कि साहब मैं sachin pilot हूँ, आप ashok gehlot हैं, आप हम दोनों ने मिलकर वादा किया था, अब आप मुख्यमंत्री की कुर्सी पे हैं, आप वो वादा पूरा करने की स्थिति में हैं, मैं तो वादा पूरे करने की स्थिति में नहीं हूँ, तो आप अपना वादा पूरा कर दीजिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो यहीं तक उनको सीमित रखना चाहिए। अगर ये शक्ति प्रदर्शन करेंगे तो आला कमान को जो इनका विरोधी खेमा है वो थोड़ा चुनौती देने की का भी करेगा, कान भी भरेगा, कुछ और चीज़ें भी अपनी तरफ से कहने की कोशिश करेगा।
चुनौती लगेगी।
फिर इनके इधर उधर समर्थन विधायक मान लीजिए बैठे तो कोई ना कोई ऐसा बयान जरूर जारी करेगा जिससे sachin pilot का नुकसान हो जाए।
हम्म। लेकिन आप कैसे रोकेंगे अगर कार्यकर्ता उस दिन आ गए, आप कोई मैसेज नहीं करवाते हैं, सोशल मीडिया पर मैसेज हो गया है, टीवी और डिजिटल की खबरों के जरिए पहुंच गया है कि sachin pilot अनशन करेंगे, कार्यकर्ता तैयारी करने लग गए होंगे अभी से, कैसे रोक पाएंगे आप? एक बड़ा जमावड़ा भी, बड़ा एक हुजूम भी दिख सकता है उस दिन।
देखिए, अकेले बैठना है, एक छोटा सा आसन बना रखें, उस आसन पे बैठे, हाँ, अन्ना जैसे उस आसन पे बैठे और कोई आसन पे मंच टाइप कोई चीज नहीं हो, जो भी हो सामने बैठे,
हम्म। हम्म। अन्ना हजारे वाली तस्वीर। हम्म। हम्म। पीछे रघुपति राघव राजा राम बजता रहे।
कुछ भी करें वो वो भी बच सकता है। ये देश है वीर जवानों का भी बचता रहता है।
हम्म।
हमारे यहाँ तो शादियों में भी ये गाना, शराब पी के लोग यही गाना गाते हैं।
हम्म।
तो और फिर शहीद स्मारक चुना उन्होंने, ये भी बात देखिए आप।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है ये है कि और देखिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की जहाँ तक बात है तो कुछ लोग जो आप कह रहे थे कि पार्टी छोड़ देंगे, ये सब कर देंगे, तो मतलब उनकी नज़र में तो चाय से ज़्यादा केतली गर्म निकली।
हम्म। हम्म।
कई लोगों ने तो लगा दिया था सोशल मीडिया।
लेकिन sachin pilot के बाद अब विकल्प के हम जो चर्चा कर रहे थे, एक तो पार्टी के अंदर का है और हो सकता है उसके बाद उनको भी पता है कि ये मामला लंबा नहीं खिंच सकता।
हम्म हम्म हम्म
ऐसे ashok gehlot का एकल विरोध करना ये लंबा नहीं खिंच सकता।
हम्म
समर्थक जैसा आपने कहा आएंगे ही आएंगे, किन किसको रोकेंगे, कैसे रोक पाएंगे, नारेबाजी कैसे रोकेंगे, नहीं हो संभव है।
हम्म हम्म। देखिए, ज्यादा चर्चा इस बात की है, मैं एक चीज बता रहा हूं, ज्यादा चर्चा इस बात की है कि कौन-कौन वहां साथ बैठता है।
सुनिए एक मिनट, एक
अभी राजस्थान की राजनीति में चर्चा इस बात पे हो रही है।
हम्म, हाँ, ये भी सम, बिल्कुल सही बात है, आप सही कह रहे हैं। और दूसरा फिर sachin pilot एक थोड़ा सा एक रास्ता भी बना रहे हैं कि कल को अगर पार्टी छोड़नी पड़ी, ऐसी नौबत आ गई, तो एक हाई मोराल ग्राउंड पे वो कहें कि साहब मैंने तो भ्रष्टाचार जैसे मुद्दे पर, हाँ, इतना बड़ा एक मुद्दा था जिसको लेके, हाँ, जिसको ले जो जिस भ्रष्टाचार की बात राहुल गांधी करते हैं जीरो टॉलरेंस की, जिस भ्रष्टाचार की बात नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री करते हैं जीरो टॉलरेंस की, मैं तो उसी परंपरा में आगे बढ़ रहा था और मैं शहीद हो गया।
हम्म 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 एक रीजन था, मुख्यमंत्री पद के लिए नहीं छोड़ा मैंने। हम्म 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 सिंपैथी क्रिएट करने की।
तो हाँ, वो वो भी हो सकता है आगे का हो, क्योंकि राजनीति है, कुछ कह नहीं जा सकता।
हम्म
और सबसे बड़ी बात है कि वो वसुंधरा राजे के कार्यकाल की पैंतालीस हजार करोड़ के कथित भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं, तो bjp भी समर्थन नहीं कर सकती ना कि sachin pilot की हम मांग का समर्थन करते हैं।
हम्म हम्म bjp की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, राज्यवर्धन सिंह राठौड़ से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें राजस्थान के मसले पर बोलना चाहिए था, जो सांप्रदायिक ध्रुवीकरण ashok gehlot कर रहे हैं उस पर बोलना चाहिए था, बालोतरा की घटना पर बोलना चाहिए था, उदयपुर में किस तरीके से झंडे लगाने पर रोक लगा दी गई है उस पर बोलना चाहिए था। उनका अपना एजेंडा है, वो सीधे तौर पे नहीं, लेकिन प्रताप सिंह खुलकर आ गए हैं साथ में।
हाँ, तो नहीं कह सकते ना, वो नहीं साथ दे सकते हैं।
प्रताप सिंह ने कहा है कि sachin pilot हमारी पार्टी के एसेट हैं, अगर उन्होंने कोई बात कही है तो उस बात में वजन है और करप्शन के खिलाफ आवाज उठाना गलत नहीं है। प्रताप सिंह को कल रात को हमने मशाल जुलूस में साथ में देखा था और अपने हमारे एक इंटरव्यू में राजस्थान चौक के, तो वो ashok gehlot के खिलाफ मोर्चा खोल चुके हैं, खेमा अब चेंज हो चुका है उनका।
हम्म, हो चुका है तो ठीक है, फिर इस पर तो मैं क्या टिप्पणी करूं। वैसे तो अनगाइडेड मिसाइल है वो, वो मिसाइल ऐसा है कि कहीं भी चल देता है, अभी भी इस तरफ चल रहा है तो उस तरफ भी चला जाएगा।
हम्म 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 प्रताप सिंह वो नेता थे जो जिला अध्यक्ष थे जब sachin pilot पीसीसी के चीफ थे, वो जयपुर की कमान प्रताप सिंह के पास थी और दोनों सड़कों पर संघर्ष करते हुए साथ में दिखते थे। लेकिन सरकार बनी, परिस्थितियां बदल गई और अब फिर से जब इलेक्शन ईयर है तब परिस्थितियां वापस बदल रही हैं। sachin pilot, अब हम एक, एक बात ऐसी कर रहे हैं जो जिसकी संभावनाएं हैं, जिसकी चर्चा कयास हैं। sachin pilot अगर पार्टी में इस तरीके से अपनी बात नहीं रख पाते हैं, ashok gehlot की जो पकड़ पार्टी में फिर से बन गई है, ऐसी सूरत में अगर कोई बार्गेनिंग नहीं होती है, प्रेशर पॉलिटिक्स काम नहीं कर पाती है, तो फिर पायलट क्या करेंगे? क्योंकि आखिरी दांव मान रहे हैं हम इसे।
तो मैंने तो आपको अभी बताया ना कि वो एक रास्ता आधार तैयार कर रहे हैं।
हम्म फिर छोड़ना पड़ेगा पार्टी।
नेचुरली फिर पार्टी में रहकर क्या करेंगे?
हम्म
मान लीजिए अगर वैसे तो मुझे नहीं लगता आला कमान उनको 11 अप्रैल के धरने पर ना बैठने ना बैठने की सलाह की विनती करेगा कि आप थोड़ा हो सकता है रंधावा साहब अगर समझदारी से काम लें और मल्लिकार्जुन खड़गे के माध्यम से फ़ोन करवाएं सचिन पायलट को कि अभी आप दस दिन दे दीजिए, पंद्रह दिन दे दीजिए, या कर्नाटक चुनाव तक कम दे दी, तब तक आप थोड़ा सा सब्र रखिए, उसके बाद हम देखते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर ऐसी कोई बात होती है तो sachin pilot की ये बिना धरने पर बैठे एक बड़ी पॉलिटिकल जीत होगी, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोर करेंगे वो, और ashok gehlot को भी कोई ना कोई संकेत जाएगा।
हम्म। लेकिन फिर तो वही बात हो गई कि लेकिन उसमें एक्शन फिर हो तभी उनकी बात, क्योंकि वो बड़ा मुद्दा उठा चुके हैं। वो जो मामला उन्होंने उठाया उस पर अगर गंभीर नहीं हुई सरकार तो फिर यूं लगेगा कि अपने मुद्दों की लड़ाई वो लड़ रहे हैं, करप्शन से मतलब नहीं है।
देखिए ये जो ये ना पॉलिटिकल मुद्दा उठाया गया है, जो sachin pilot भी इतने समझदार है, मैं जानता हूँ कि कोई भी सरकार साढ़े चार साल सत्ता में रहने के बाद पिछली सरकार के कारनामों की जांच कराएगी, ऐसा कभी होता नहीं है, उससे कोई पॉलिटिकल हित भी नहीं सधने वाला।
हम्म।
आज की तारीख में अगर वो वसुंधरा राजे की जांच करा दें, जो कि वैसे भी जांच की घोषणा कर दें तो कई महीने लगेंगे जांच का नतीजा आने में, अगर कर भी दें तो उससे कोई हित सधने वाला नहीं है congress का।
हम्म। हम्म।
उससे ज़्यादा तो हित congress का तब सधेगा जब वो बजट में जो दी गई घोषणाएं हैं, राइट टू हेल्थ है, तमाम चीज़ें हैं, उनका ईमानदारी से पालन होता है, उसकी ईमानदारी से मॉनिटरिंग होती है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रिलीफ पहुंचाने की कोशिश होती है, उससे ज़्यादा आपको पॉलिटिकल फ़ायदा होगा।
हम्म। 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 ये पूछा गया था उनसे।
और जनता को इससे कोई लेना, भ्रष्टाचार मुद्दा है जैसा sachin pilot ने कहा, लेकिन भ्रष्टाचार के आधार पर सरकारें चली जाती हैं या सरकारें नहीं पलट जाती हैं।
हम्म।
ये सी एस डी एस का एक सर्वे कहता है कि उन्होंने पिछले कोई बारह विधानसभा चुनाव का अध्ययन किया जिसमें भ्रष्टाचार, महंगाई, बेरोजगारी मुख्य मुद्दा था, लेकिन बारह में से छह बार छह जगह सत्तारूढ़ पार्टियां रिपीट हो गई।
हम्म। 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 लेकिन अपवाद भी है, केजरीवाल भ्रष्टाचार के मुद्दे पर ही सरकार अपनी आम आदमी पार्टी की उन्होंने बनाई थी और दो बार भी बनाई, तीसरी बार भी बनाई।
नहीं, वो तीसरी बार बनाई, लेकिन तीसरी बार क्या हालत है, अब उन्हीं के दो दो मंत्री भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में है
हम्म। हम्म।
और चौथी बार भी बना लेंगे तो क्या माना जाए कि जनता माफ कर देगी sachin pilot को, वो अरविंद केजरीवाल को सीरियसली नहीं लेगी, इसका मतलब यही माना जाएगा।
हम्म। अरविंद केजरीवाल को ये सवाल उनसे पूछा गया था कि समय बहुत कम है और क्या आपको लगता है ashok gehlot इस पे कार्रवाई करेंगे, तो उन्होंने कहा उम्मीद पर दुनिया कायम है, मैं उम्मीद करता हूं कि कोई ना कोई एक्शन जो है वो होगा। और सवाल अब विजय जी ये भी है कि ashok gehlot ने पूरी प्रेस वार्ता उनकी सुनी होगी, ध्यान से सुनी होगी, कई बार सुनी होगी, अगर आप कहें तो दो तीन बार सुनी होगी उनके बातों का मतलब निकालने के लिए, और ऊपर उनकी बात भी हो गई होगी, पार्टी के अध्यक्ष के स्तर पे उन्होंने अपनी बात कह दी होगी। ashok gehlot क्या आप खामोश रहेंगे और ये कह देंगे कि पार्टी तय करे इस मामले में, अध्यक्ष तय करे, प्रभारी तय करे?
देखिए, मैं तो मुझे नहीं मालूम,
क्या लगता है ashok gehlot का क्या कदम होगा?
देखिए, अभी तक तो ashok gehlot खुलकर जवाब देते रहे हैं।
हम्म।
पहली बात तो ashok gehlot खुद एजेंडा सेट करते रहे हैं, अपनी तरफ से ये बातें कहते रहे हैं, और जब नहीं रहा तो जब सचिन ने कोई आरोप लगाया तो उसका जवाब वो खुद पर्सनली देते रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अब ये देखना होगा कि सचिन ने जो कहा उसके पक्ष में प्रताप सिंह खाचरियावास आ गए आपको लगता है, तो हो सकता है शाम तक कुछ लोग सचिन के खिलाफ भी कुछ बोल दें, कोई टीका टिप्पणी कर दें कि ये ऐसे वक्त में ये मामला उठाया जा रहा है जबकि दूसरे अहमियत वाले मुद्दे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जैसा कि जयवर्धन राज्यवर्धन राठौड़ ने बात घुमा फिरा दी, गोलमोल कर दी, ऐसा हो सकता है करें, लेकिन मुझे नहीं मालूम ashok gehlot क्या जवाब देंगे।
हम्म। हम्म।
हो सकता है ashok gehlot भी आ, वही बातें कहें कि हमने आयोग बैठाया था, राजस्थान हाईकोर्ट ने आई वो आयोग को ही टेक्निकल ग्राउंड पर उसकी रिपोर्ट को मानने से इनकार कर दिया, तो हम क्या कर सकते हैं, या कोई भी ऐसी चीज़ वो कह सकते हैं।
हम्म। या वो करप्शन के खिलाफ जो उन्होंने मुहिम चलाई है, बजरी माफियाओं के खिलाफ जो कार्रवाई है, संजीवनी का मसला है वो भी।
वो संजीवनी का मामला, संजीवनी मामले में हम जांच कर ही रहे हैं। हाँ,
और हालांकि सवाल ये भी उठता रहेगा कि वसुंधरा राजे का बंगला खाली नहीं करवाया जा सका, और ये बात तो फिर sachin pilot पर भी लागू होती है कि वो भी उनके पास भी बंगला है और सरकार का, रघु शर्मा के पास भी है, डोटासरा के पास भी है, ये भी एक ऐसा विषय है। लेकिन सवाल ये है कि ये पूरी जो कवायद है, हालांकि महेश जोशी ने, आप जिसकी बात कर रहे थे, कल महेश जोशी का एक इंटरव्यू मैंने किया, उसमें महेश जोशी वो व्यक्ति हैं, वो नेता हैं जिनको पार्टी ने नोटिस दे रखा है, लेकिन महेश जोशी ये बात खुलकर कह रहे हैं कि पायलट को तो सीएम बनने के लिए 2028 का इंतजार करना पड़ेगा, चौथी बार तो ashok gehlot सीएम बन रहे हैं। तो ये भी एक हताशा निराशा कहीं ना कहीं कई बार होती है कि नेता के मन में कि कुछ भी नहीं मिल रहा है और मेरा जो एक कुनबा जो कैंप है वो भी धीरे धीरे अब होपलेस होता जा रहा है, तो उसको चार्ज करने की दिशा में भी एक बड़ा कदम। लेकिन राजस्थान की congress की सियासत में एक तरीके से जो शांति थी, खामोशी थी, उसमें एक बड़ा पत्थर जो है ashok gehlot के खिलाफ sachin pilot ने फेंका है। लहरें उठी हैं, अब लहरें किस तरीके से तूफान का रूप लेंगी नहीं लेंगी, और भारतीय जनता पार्टी लगातार कोशिश कर रही है सांप्रदायिकता के मुद्दे पर तुष्टीकरण का आरोप लगाते हुए, और प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात हम कर रहे थे और ashok gehlot कोशिश कर रहे थे अपने राइट टू हेल्थ, अपनी बजट की घोषणाओं के जरिए प्रदेश में माहौल बनाने की और एकजुटता का संदेश देने की कोशिश कर रहे थे कि सब कुछ ठीक है, मिलकर चुनाव लड़ेंगे। लेकिन फिलहाल तो इंतजार करना होगा 11 अप्रैल का। और 11 अप्रैल में हालांकि विजय जी ने सलाह दी है sachin pilot को कि वो अकेले बैठे, जैसी एक तस्वीर अन्ना हजारे की बनी थी दिल्ली में, वैसी तस्वीर दिखे, कैमरे उसी तरीके से दिखाएं।
मैंने कोई सलाह नहीं दी है, माफ़ करना, मैं कोई सलाहकार नहीं हूँ। मैंने हाँ, मैंने कहा मेरी मुझे ऐसा लगता है ऐसा करना चाहिए।
आपने एक बात कही है, आपको ऐसा लगता है ऐसा करना चाहिए, तो एक सुझाव सलाह ही हो गया एक तरीके से।
हाँ, ना ना, कोई इसको सलाह की श्रेणी में ना नहीं डाला जाए।
लेकिन चलिए ठीक है, इसको सलाह की श्रेणी में नहीं डालते हैं, ये केवल एक एक अपना बात कहने का एक तरीका है, लेकिन जो राजस्थान की राजनीति में दिलचस्पी रखते हैं, पॉलिटिकल पंडित हैं, सियासी जानकार हैं, नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, वो सब उस दिन 11 अप्रैल को वो तमाम चेहरे गिनेंगे, काउंट करेंगे कि वो कौन-कौन से चेहरे गहलोत खेमे से निकलकर sachin pilot के साथ आते हैं, बैठते हैं, और वो तस्वीर ही तय करेगी कि राजस्थान में आने वाले दिनों में congress का सियासी भविष्य क्या होगा। सियासी चौक में आज के लिए इतना ही। नमस्कार।